नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक बिल्कुल अद्वितीय स्ट्रेटजी लेकर के आया हूं जो कि ट्रेंडिंग मार्केट में आपको बहुत अच्छे सिग्नल देगी और जब मार्केट साइडवे होगा तो आपको बिल्कुल उसमें एंट्री नहीं देगी। तो आप बिना किसी डर के केवल ट्रेंडिंग मार्केट में एंट्री ले सकते हैं, बड़े-बड़े मोमेंटम राइड कर सकते हैं और जब मार्केट चौपी रहेगा उस वक्त ट्रेड से दूर रह करके अपने लॉसेस को बचा सकते हैं। यानी कि केवल प्रॉफिटेबल एंट्री, एक्सीलेंट प्रॉफिट और लॉसेस का चांसेस बेहद कम। ये macd और bollinger band strategy है और इसमें खास बात यह है कि जो bollinger band यूज़ किया गया है इसमें आप डबल लाइन देख रहे होंगे, ये बाहरी bollinger band है और ये भीतरी bollinger band है। बीच में जो मीन होता है, मीन नहीं है, 20 का जो मूविंग एवरेज होना चाहिए वो नहीं है। क्यों नहीं है वो भी मैं बताऊंगा और ये दो लाइनें क्या है वो भी बताऊंगा। bollinger band की थ्योरी क्या होती है, इसमें एक मीन होता है डिफॉल्ट में 20 का मूविंग एवरेज सिंपल, उसके साथ में एक बैंड रहता है। जैसे बीच में अगर मूविंग एवरेज हो, मान लीजिए यहाँ पे ये 20 का मूविंग एवरेज चल रहा है और उसके साथ में एक बैंड है, बैंड की लाइनों में ये लोअर बैंड है, ये अपर बैंड है, तो डिफ़ॉल्ट जो bollinger band है वो इसी ढंग का होता है। लेकिन इस bollinger band में खासियत क्या है कि एक की जगह पे यहाँ पे दो लाइनें हैं और बीच का जो मूविंग एवरेज है वो गायब है। तो जो bollinger band का सिद्धांत होता है वो ये होता है कि एक 20 का जो मूविंग एवरेज रहता है वो मीन है और उसके दोनों तरफ ये जो बैंड की लाइनें हैं ये ये शो करती हैं कि प्राइस मीन से कितना डेविएट हो रहा है, यानी कि प्राइस का स्टैंडर्ड डेविएशन मेजर करती हैं। और वैसे तो स्टैंडर्ड डेविएशन के बारे में हमारा एक डेडिकेटेड वीडियो पड़ा हुआ है, आप उसको देख सकते हैं आर्चीव में जा करके। लेकिन यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, स्टैंडर्ड डेविएशन का मतलब है कि मीन से इधर उधर प्राइस कितना भाग रहा है। जब मीन से प्राइस कम भागेगा तो स्टैंडर्ड डेविएशन कम होगा, जब मीन से प्राइस बहुत भागेगा तो स्टैंडर्ड डेविएशन बढ़ जाएगा और ये बैंड जो है एक्सपेंड हो जाएगा। जहाँ पे प्राइस में भागना कम है वहाँ पे bollinger band कम हो जाएगा, जहाँ प्राइस ज़्यादा भागेगा वहाँ bollinger band चौड़ा हो जाएगा। तो ये इंडिकेट करता है bollinger band पतला हो गया, यानी कि मार्केट मेनली रेंज बाउंड है, साइडवे है, उनमें डेविएशन बहुत कम हो रहा है। और bollinger band चौड़ा हो गया तो ये शो करता है कि प्राइस में मूवमेंट काफ़ी ज़्यादा है। अब स्टैटिस्टिक का एक रूल है कि one S D, one S D के अंदर में प्राइस जो है 68% रहता है और टू एस डी के अंदर में प्राइस 95% रहता है। अपने जानते हैं कि 70% ऑफ द टाइम मार्केट जो है वो रेंज बाउंड रहता है। तो इसका मतलब है कि जब रेंज बाउंड रहेगा तो मेनली वन एस डी के अंदर में रहेगा और thirty percent of the time, thirty छोड़ दीजिए, twenty five percent of the time जब प्राइस मूविंग होगा तो वो इस 68 से बाहर और इसके अंदर में हो सकता है, कभी-कभी इसके बाहर भी जा सकता है। लेकिन 95% का मतलब है कि ऑलमोस्ट हमेशा प्राइस टू एस डी के बीच में रहेगा। तो अब यहाँ एक सिंपल बात है कि वन एस डी का मतलब है 68% ऑफ द टाइम और टू एस डी का मतलब है 95 ऑफ द टाइम. तो अब जब प्राइस मूविंग होगा तो वो वन एस डी और टू एस डी के बैंड्स के बीच में रहेगा। इसी सिद्धांत के ऊपर में ये bollinger band बना है। यहाँ पे ये बाहरी बैंड है जो कि शो कर रहा है कि ये टू एस डी का बैंड है, और ये वाला भीतरी बैंड है जो कि शो कर रहा है कि ये वन एस डी का बैंड है। यानी कि प्राइस अगर वन एस डी के रेंज में रहेगा तो इस बैंड के अंदर में रहेगा, और जब प्राइस टू एस डी के रेंज में रहेगा तो इस बैंड के अंदर में रहेगा। इसका एक सीधा सा मतलब है कि जब प्राइस वन एस डी यानी इस बैंड और टू एस डी यानी इस बैंड के बीच में, यानी कि इस जोन में रहे या इस जोन में रहे तो वो ट्रेंडी होता है, और जब इस जोन में रहे यानी कि वन एस डी के जोन में तो वो साइडवे रहता है। इसी बेसिस पे ये bollinger band बना हुआ है और इसमें one S D two S D के दो बैंड लिए गए। अब उदाहरण के लिए आप देख लीजिए, यहाँ प्राइस ट्रेंडी है, ये देखिए वन एस डी और टू एस डी बैंड से भी ऊपर चला गया, यानी कि हाईली ट्रेंडिंग है। और जब प्राइस साइडवे है तो वो फर्स्ट एस डी बैंड के अंदर में है। उसी तरह से यहाँ देखिए प्राइस ट्रेंडी हुआ फर्स्ट bollinger band के बाहर, सेकंड bollinger band के अंदर, और जब प्राइस साइडवे हुआ तो ये फर्स्ट bollinger band के अंदर में चला आया, जो कि इंडिकेट करता है कि मार्केट साइडवे हो रहा है। और यहाँ पे देखिए ये bollinger band स्क्वीज हो गया, यानी सिकुड़ गया, जो कि ये शो कर रहा है कि प्राइस में मूवमेंट हुआ था, अब प्राइस का मूवमेंट कूल ऑफ कर रहा है, प्राइस जो है एक रेंज में आ गया। तो ये जो bollinger band है ये जब मार्केट ट्रेंडी होगा तो आपको बहुत अच्छे से इन्फॉर्म करेगा कि भाई मार्केट जो है एक अच्छे कंसोलिडेशन के बाद ट्रेंडी हो रहा है। अब जैसे देखिए यहाँ मार्केट बहुत तगड़ा कंसोलिडेट किया, एकदम bollinger band स्क्वीज हो गया। उसके बाद प्राइस यहाँ से मूव किया और देखिए फर्स्ट bollinger band के बाहर गया नीचे की तरफ में, यानी कि अब इसने नीचे की तरफ का ब्रेकआउट दिया। यहाँ तक तो ठीक मूवमेंट किया, उसके बाद यहाँ रेंज बाउंड हो गया। तो जब रेंज बाउंड हुआ तो ये अगेन bollinger band के अंदर आ गया। अगेन जब ब्रेकआउट हुआ तो ये फिर फर्स्ट bollinger band के बाहर चला गया। यहाँ आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो क्लियर कट बात है, जब प्राइस फर्स्ट bollinger band के बाहर गया तो आपकी एंट्री हो सकती है, जब प्राइस फर्स्ट bollinger band के अंदर आ गया आप एग्जिट कीजिए। सेकंड बार जब फिर फर्स्ट bollinger band के बाहर गया आप अगेन एंट्री, और जहाँ तक प्राइस जो है bollinger band के बाहर है वहाँ तक आप ट्रेड में रह सकते हैं। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा करके इस जगह तक का प्रॉफिट आप बुक कर सकते हैं। इसमें धोखा खाने की उम्मीद बहुत कम रहती है, नहीं रहती है ये बात नहीं है, कभी-कभी खा सकते हैं लेकिन बहुत ही रेयरली। अब यहाँ देखिए मार्केट साइडवे है, एकदम फर्स्ट bollinger band के अंदर है, बहुत छोटी-छोटी कैंडलें बन रही हैं जो कि इंडिकेट कर रही हैं कि भैया मार्केट में अभी आप बिल्कुल छेड़छाड़ मत करो। जब यहाँ से प्राइस नीचे गया आप एंट्री, और यहाँ तक का आपको ट्रेड मिला। तो ये सिचुएशन आप कहीं भी देख सकते हैं, जब प्राइस फर्स्ट बैंड और सेकंड बैंड के बीच में आता है वो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडी हो जाता है, और जब प्राइस दोनों बैंड्स के बीच में रहता है यानी कि इस जोन में, तो फिर वो साइडवे हो जाता है। अब यहाँ देखिए मार्केट ट्रेंडी, यहाँ पे साइडवे और यहाँ अगेन नीचे की तरफ में मूव किया। तो ये आपको मिनट टू मिनट मार्केट की एनालिसिस देता है कि भाई मार्केट में अभी करना क्या है। अब यहाँ पे देखिए मार्केट एकदम प्रोलॉन्ग्ड साइडवे मूवमेंट दे रहा है, कोई आपको एंट्री नहीं लेने का है। उसके साथ में इस bollinger band की एक और खासियत है जो कि आपको ट्रेड लेना बहुत आसान कर देगी। क्या है, जब प्राइस फर्स्ट bollinger band को नीचे की तरफ से क्रॉस किया तो फर्स्ट bollinger band के नीचे का कलर रेड हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए इस bollinger band का कलर रेड हो गया। और जहां पे प्राइस नीचे वाले bollinger band को टच किया या उसको क्रॉस किया उसका भी कलर रेड हो जाएगा, जो कि इंडिकेट करेगा कि भैया बहुत अच्छा मोमेंटम है। उसी तरह से यहाँ देखिए फर्स्ट bollinger band को क्रॉस किया, यहाँ इसका कलर ग्रीन हो गया, यानी कि अब बुलिश ट्रेंड है। और देखिए जैसे ही प्राइस ने इस बैंड को क्रॉस करके उसके नीचे क्लोजिंग दिया, अगेन bollinger band का कलर ग्रे हो गया, यानी कि अब आप ट्रेड से निकल जाइए। तो इस तरह से आप इससे बहुत ही अच्छी trading ले सकते हैं, ट्रेंडी मार्केट में एंट्री ले सकते हैं, अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं और साइडवे मार्केट से अपने आप को दूर रख सकते हैं। लेकिन जैसा हमने आपको बताया कि धोखा जनरली आपको नहीं देता है, कभी-कभी हो जाता है। अब उदाहरण के लिए आपको मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे देखिए प्राइस ने bollinger band को क्रॉस किया, फर्स्ट बैंड को, और bollinger band का कलर भी ग्रीन हो गया, जो कि इंडिकेट कर रहा है कि हाँ ठीक है आप एंट्री ले लीजिए। लेकिन अगर ऐसे समय में एंट्री लेंगे तो प्राइस वहाँ पे मूव नहीं करेगा, अगली कैंडल आपके एसएल को हिट कर देगी, आपका नुकसान हो जाएगा। अब यहाँ पे दो चीज़ें आपको देखनी चाहिए। पहली चीज़, प्राइस ने इस लेवल को क्रॉस किया क्या? नहीं किया, नहीं किया तो वहाँ पे आप एंट्री मत लीजिए। दूसरी चीज़, bollinger band की कंडीशन क्या है? bollinger band बिल्कुल हॉरिजॉन्टल है। तीसरी चीज़, एक लंबे मूवमेंट के बाद स्क्वीज कर रहा है, तो इन कंडीशंस में आपको trading अवॉइड करनी चाहिए। लेकिन जो नए लोग हैं वो इतनी एनालिसिस नहीं कर पाएंगे और वहाँ पे उनको जहाँ हरी कैंडल दिखी वो एंट्री मार दिए, एंट्री मार दिए, नेक्स्ट कैंडल उनका एसएल हिट किया, नुकसान करा दिया। ऐसे ट्रेड से अपने को बचना चाहिए और ऐसे ट्रेड से बचने के लिए अपने पास में एक और बहुत बढ़िया उपाय है। क्या उपाय है? ये नीचे का इंडिकेटर। ये नीचे का इंडिकेटर क्या है? एक macd है और ये साधारण macd नहीं है, बहुत भयंकर वाली macd है। इसका नाम है macd अल्ट्रा। इस macd की खासियत क्या है? ये मोमेंटम आपको बहुत सुंदर ढंग से दिखाएगी, कब तक मार्केट में रहना है, कब एग्जिट कर जाना है, क्या एंट्री कंडीशन है, क्या एग्जिट कंडीशन है, ये सारी बातों को बहुत अच्छे से बताती है। तो ये अपने आप में ही बहुत बेहतरीन इंडिकेटर है। इसके साथ में आपको और किसी भी चीज़ को लेने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। लेकिन यहाँ पे हम ले रहे हैं डबल कंफर्मेशन, एक तो bollinger band है और दूसरे ये macd है। ये दोनों मिल करके आपको बहुत अच्छे ढंग से गलत ट्रेड में जाने से रोकेंगे। कैसे रोकेंगे? अब जैसे देखिए यहाँ पे छोटे-छोटे विपसॉज हो रहे हैं, इस जगह पे एक आपको ब्रेकआउट जैसा देखने को मिला। तो यहाँ देखिए, अब ऐसे आप गलती कर जाइएगा, केवल bollinger band के बेस पे आप लीजिएगा ट्रेड तो हो सकता है आप यहाँ एंट्री मार दें और नेक्स्ट कैंडल आपका एसएल हिट कर दे। लेकिन जब आप दोनों इंडिकेटर पे नज़र रखिएगा तो ऐसी गलती आप नहीं करिएगा। क्यों? यहाँ पे आपको लग रहा है कि ब्रेकआउट हो सकता है, लेकिन macd यहाँ क्या दर्शा रही है? macd जीरो लाइन के नीचे है, और जब macd जीरो लाइन के नीचे है तो फिर आपको ट्रेड अवॉइड करना चाहिए। आपको ट्रेड कैसे लेना चाहिए, देखिए उसका एक हिसाब है। हिसाब क्या है? पहली बात, प्राइस bollinger band के फर्स्ट बैंड के बाहर निकले, बुलिश ट्रेड है तो ऊपर की तरफ में जाए, बियरिश ट्रेड है तो नीचे वाले बैंड यानी इस बैंड से नीचे की तरफ में जाए। तो यहाँ हमको क्या शर्त मिली? इस बैंड से प्राइस बाहर निकला। अब इसके साथ में एक और कंफर्मेशन कर लीजिए, अगर नज़दीक में कोई प्रीवियस स्विंग हाई है तो लेट इट क्रॉस, उसको क्रॉस होने दीजिए।
यहाँ पे प्राइस ने प्रीवियस स्विंग हाई को एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल से क्रॉस किया, यानी कि अच्छा मोमेंटम इंडिकेट कर रहा है। इसके साथ में ये bollinger band के फर्स्ट बैंड को क्रॉस किया, सेकंड बैंड को भी टच किया या उसको भी क्रॉस कर गया। तो यहाँ पे इंडिकेशन है कि हाँ भाई बढ़िया मोमेंटम आएगा। इसके पहले की कंडीशन क्या है? इसके पहले की कंडीशन है bollinger band स्क्वीज हुआ था, यानी कि काफ़ी समय तक साइडवे था। तो अब मोमेंटम आने के काफ़ी अच्छे आसार हैं। और यहाँ पे जब ब्रेकआउट दिया, यहाँ रिटेस्ट किया, इस लेवल को क्रॉस किया, तो आपके लिए बहुत अच्छा सिग्नल है कि प्राइस आगे अच्छा मोमेंटम देगा। और इस लेवल को भी क्रॉस किया तो 100% कंफर्म हो गया कि अब बहुत अच्छा मोमेंटम आएगा। तो यहाँ से तो आपको bollinger band ने सिग्नल दे दिया कि हाँ भाई एकदम वीर तुम बढ़े चलो। अब उसके बाद यहाँ पे macd का लक्षण अपने देखेंगे। macd कहाँ है? जीरो लाइन के ऊपर है, लेकिन यहाँ हिस्टोग्राम हमको अच्छे नहीं दिख रहा है। वेट करेंगे, यहाँ भी पोजीशन ठीक नहीं है। अब उसके बाद इस जगह पे यहाँ पे देखिए macd ने सिग्नल लाइन को क्रॉस किया, उसके साथ में यहाँ हिस्टोग्राम जो है ये ब्लू बन रहे हैं और ऊपर की तरफ बन रहे हैं। तो जब हिस्टोग्राम और ये macd की सिग्नल लाइन और macd की लाइन, ये तीनों चीज़ हमको इंडिकेशन दे दी है कि हाँ भाई प्राइस बुलिश है, और यहाँ bollinger band भी हमको एंट्री सिग्नल दे दिया। तो ये हमारे एंट्री का टाइम है, हम यहाँ पे एंट्री लेंगे। और यहाँ पे एंट्री लेने के बाद आप देखिए किस ढंग का मोमेंटम आप राइट करते हैं। तो ये क्या है कि बहुत सारी गड़बड़ पोजीशन से आपको बचाएगी। जहाँ पे bollinger band कुछ गड़बड़ सिग्नल देगा वहाँ पे आपको macd सेव करेगी। तो macd एंट्री का सिग्नल कब देती है, इसके लिए आपको दो चीज़ें देखनी पड़ेगी। पहली चीज़ तो यह है कि जो हिस्टोग्राम है ये ट्रेंड की दिशा में बन रहे हो, यानी कि ट्रेंड बुलिश है तो हिस्टोग्राम जीरो लाइन के ऊपर बनने चाहिए। दूसरी चीज़ है यहाँ पे जो ब्लू हिस्टोग्राम है, लाइट ब्लू, ये इंडिकेट करते हैं कि मोमेंटम तगड़ा है, और डीप ब्लू यानी कि नेवी ब्लू हिस्टोग्राम जो है वो इंडिकेट करते हैं कि मोमेंटम में कमी आ रही है। तो हिस्टोग्राम जीरो लाइन के ऊपर होना चाहिए, और उसमें भी हमको एंट्री कब लेना चाहिए, जब macd लाइन जीरो लाइन को क्रॉस करके ऊपर जाए और सिग्नल लाइन के ऊपर हो, तब हमारी एंट्री बनेगी। यानी कि यहाँ पे समझ लीजिए कि जब इस लेवल से प्राइस ऊपर उठा, इस जगह पे हमको macd ने सिग्नल दिया कि हाँ भाई अब आप एंट्री ले सकते हैं। इस जगह पे हमारी एंट्री होगी, और कहाँ तक एंट्री रहेगी, जब तक कि macd लाइन जीरो लाइन के नीचे ना आ जाए या हिस्टोग्राम जीरो लाइन के नीचे ना आ जाए। मैं कभी भी एग्जिट के लिए किसी सिग्नल पे भरोसा नहीं करता हूँ। आप अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाते रहिए, candle to candle trailing stop loss आगे बढ़ाते रहिए, ताकि अगर प्राइस कहीं से घूमे भी तो आपका जो प्रॉफिट हो चुका है वो लॉस में नहीं जाना चाहिए। अब जैसे यहाँ पे देखिए bollinger band ने सिग्नल दिया कि प्राइस जो है फर्स्ट बैंड से बाहर निकला, सेकंड बैंड से भी बाहर निकला। तो सेकंड बैंड जो है अपने जानते हैं कि 95% प्राइस इस बैंड के अंदर में रहता है। तो सेकंड बैंड अगर प्राइस साइडवे है, बहुत मोमेंटम में नहीं है, तो ये रिवर्सल पॉइंट का भी काम करता है। यानी कि अब 95% प्राइस जो है टू एस डी bollinger band के अंदर रहता है, तो इस तरह से अचानक में अगर प्राइस टू एस डी लाइन को क्रॉस किया तो फिर वो वापस रिवर्स आ जाएगा। लेकिन रिवर्स कब नहीं आएगा, जब macd हिस्टोग्राम दोनों जीरो लाइन के ऊपर हों और प्राइस फर्स्ट bollinger band के ऊपर हो। ऐसे केस में अगर वो bollinger band के बाहरी बैंड को क्रॉस भी करता है तो प्राइस रिवर्स नहीं होगा, करेक्ट होकर के ऊपर जाएगा। अब यहाँ पे ये जो प्राइस इस लेवल को ब्रेक किया, ये लेवल फॉल्स ब्रेकआउट है और फॉल्स ब्रेकआउट हमको कैसे पता चलेगा? macd से। यहाँ देखिए प्राइस इतना नीचे आया लेकिन macd कहाँ है? जीरो लाइन के ऊपर, हमको ट्रेड नहीं लेने का है। तो इस तरह से आप विपशॉस से बहुत अच्छे से बचेंगे। अब यहाँ देखिए विपशॉस से बचने का आपके सामने दो कंफर्म सिग्नल है। पहली चीज़ तो यह है कि बोलिंजर बैंड स्क्वीज हो रहा है, प्राइस फर्स्ट बोलिंजर बैंड के अंदर में है। दूसरे macd डाउन ट्रेंडिंग है और सिग्नल लाइन से नीचे है, बिल्कुल ट्रेड नहीं लेने का है। और इन सब जगहों पे देखिए आपको कितने सुंदर सिग्नल मिले। यहाँ से आपको बिल्कुल यहाँ तक का ट्रेड, ये देखिए यहाँ macd लाइन नीचे गया, हिस्टोग्राम भी नीचे है, macd लाइन सिग्नल लाइन के नीचे है, यहाँ पे प्राइस फर्स्ट बोलिंजर बैंड की लाइन के नीचे है और सेकंड बोलिंजर बैंड यानी बाहरी बोलिंजर बैंड की लाइन को टच कर रहा है, एकदम परफेक्ट ट्रेड। उसी तरह से जब मोमेंटम रिवर्स हुआ, आपको इस जगह से एंट्री बोलिंजर बैंड ने दे दिया और इस जगह से एंट्री macd ने दे दिया। लीजिए ट्रेड, यहाँ से यहाँ तक का ट्रेड, यहाँ से यहाँ तक का ट्रेड, एक दिन में दो बम्पर ट्रेड। अब ये जो फॉल्स सिग्नल्स हैं बोलिंजर बैंड के, यहाँ पे अगर macd को आप साथ में रखिएगा तो नहीं फंसीएगा। क्यों नहीं फंसीएगा? यहाँ देखिए macd डाउन ट्रेंडिंग है और सिग्नल लाइन से नीचे है, सिग्नल लाइन से नीचे macd है, हमको ट्रेड नहीं लेना है। इसके अलावा प्राइस ने ये लेवल जो है क्रॉस नहीं किया, प्राइस इस रेंज में है, नहीं ट्रेड लेने का है। तो इस स्ट्रेटजी में सबसे बढ़िया बात क्या है कि ये आपको फॉल्स सिग्नल 99% एलिमिनेट कर देगा। आप फॉल्स ब्रेकआउट में ट्रेड नहीं लेंगे क्योंकि यहाँ आपको डबल कंफर्मेशन मिलता है और जब आप ट्रेड लेंगे भयंकर मूवमेंट में और बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट बनाएंगे। तो आशा करते हैं कि ये आपको पसंद आई होगी। अब चलिए आपको इनको लगा करके दिखाते हैं। तो उसके लिए पहले हम इंडिकेटर्स को हटा देंगे। इंडिकेटर दोनों हट गए। अब चलिए इनको लगाते हैं। तो सबसे पहले इंडिकेटर में जाएंगे, यहाँ पे जा करके इंडिकेटर पे प्रेस करेंगे, यहाँ टाइप करेंगे अल्ट्रा macd। देखिए टाइप करते ही आ गया अल्ट्रा macd DW। DW का मतलब है दोनों वन वॉल। ये स्क्रिप्ट है, इस पर आप क्लिक कीजिए, ये आपकी macd लग गई। अब macd में थोड़ा सा आप कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं। कलर जरा सा गड़बड़ सड़बड़ इन्होंने लेकर के रखा है, बुलिश कलर येलो कलर का लिया है जो कि दिखता नहीं है। अब आप चाहें तो ये जो कलर है येलो, इसको ग्रीन कर दीजिए, आपको डबल सिग्नल मिलते रहेगा। हमने ब्लैक लिया था, यहाँ आप ग्रीन ले लीजिए और ये जो ऑरेंज कलर है सिग्नल का, इसको डीप रेड ले लीजिए, ओके कर दीजिए। अब यहाँ पे देखिए आपको बहुत अच्छे सिग्नल है, कोई दिक्कत ना हो इसके लिए आप इसको थोड़ा सा थिकनेस भी बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे जरा सा थिक कर दीजिए लाइन को, आपको बहुत अच्छे सिग्नल्स मिलेंगे। और हिस्टोग्राम का कलर भी आप अपने सुविधा अनुसार ले सकते हैं, लेकिन रहने दीजिए, क्या दिक्कत है, समझ में तो अपने आता ही है। अब यहाँ ये लाइट कलर आपने लिया है हाई मोमेंटम के लिए, डीप कलर लिया है ब्लू का लो मोमेंटम के लिए। उसी तरह से लाइट रेड कलर जो है हाई मोमेंटम के लिए, deep red colour low momentum के लिए। कलर आप चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। और बार कलर मैं कभी भी नहीं लेता हूँ क्योंकि बार में हमको कोई कलरबाजी पसंद नहीं है। आप चाहें तो ले सकते हैं। बार में कलर लेने से देखिए बार का कलर इस ढंग से दिखेगा, जो कि बुलिश और बियरिश उनको अलग अलग कलर करेगा। लेकिन इतने सिग्नल लेने के बाद फिर हमको बार कलर करने की जरूरत नहीं है, हमको जिसका जैसा कलर है वैसे ही दिखना चाहिए। तो यहाँ पे हम बार कलर को डिसेबल कर देंगे, आ गया।
ये हमको नहीं चाहिए, हमारा जैसा जो कलर था वैसा ही चाहिए। और macd के डिफ़ॉल्ट सेटिंग में हमने कोई भी चेंज नहीं किया, जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है उसको रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब यहाँ पे देखिए आपको macd लग गई। अब चलिए आपको bollinger band लगाते हैं। अगेन इंडिकेटर में गए, यहाँ पे सर्च करेंगे सेम फार्मूला अल्ट्रा। ये देखिए जैसे हमने अल्ट्रा बो टाइप किया, यहाँ पे आ गया ultra Bollinger band by Stephen, यानी कि ये स्क्रिप्ट। इस पर हमने क्लिक किया, ये लग गया। अब इसमें थोड़ा सा कलर थिकनेस वगैरह हम बढ़ा सकते हैं। इसके सेटिंग में कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है, स्टाइल में चले गए। आप चाहें तो कलर को थोड़ा सा और डीप कर सकते हैं बढ़िया से दिखने के लिए, और इनकी थिकनेस को थोड़ा सा बढ़ा दीजिए ताकि अच्छे से दिखे। और ये जो ग्रीन कलर की लाइन है इसका भी थिकनेस बढ़ा दीजिए, रेड का भी बढ़ा दीजिए, सबका थिकनेस थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। बहुत पतला थिकनेस ये लोग रखे हैं डिफ़ॉल्ट में, तो उसमें आपको देखने में थोड़ा सा दिक्कत आएगी। सिग्नल ऐसे होने चाहिए जो कि एकदम क्लियरली विजिबल हो। अभी देखिए फर्स्ट क्लास की लाइनें हो गई और हमको बहुत क्लियर विजिबल इंडिकेशन मिलेगा। दूसरी बात क्या है कि यहाँ पे मोमेंटम राइड में आपको कोई डर नहीं लगेगा। डर क्यों नहीं लगेगा? देखिए यहाँ से यहाँ तक bollinger band के फर्स्ट बैंड की लाइन क्या है, रेड है, प्राइस कहीं भी उसके ऊपर नहीं गया है। इसके अलावा macd यहाँ से यहाँ तक सिग्नल लाइन के नीचे ही है और यहाँ से यहाँ तक हिस्टोग्राम जीरो लाइन के नीचे है। बने रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं निकलने का है। एकदम तीन चार सौ का मूव जो है आप बड़े आराम से राइड कर सकते हैं। तो कैसी लगी स्ट्रेटजी दोस्तों, ये कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। साथ में आपसे गुजारिश ये है कि इसको लेकर के trading में जंप मत कीजिए, पहले इसकी बैक टेस्टिंग कीजिए, इसकी पेपर trading कीजिए, इसके सिग्नल्स को अच्छे से समझिए, आपको इसके सिग्नल्स पे ट्रस्ट हो जाए तभी आप इसमें ट्रेड में एंट्री लीजिए। इसके अलावा एक और बात है कि कोई भी स्ट्रेटजी आपने एक बार टेस्ट किया वो उसका रिजल्ट नहीं है, प्राइस डिफरेंट तरह से हर बार मूव करता है। आप कोई भी स्ट्रेटजी टेस्ट कीजिए तो कम से कम चार पांच बार डिफरेंट डिफरेंट मार्केट कंडीशन में जब तक आप उसको टेस्ट नहीं करेंगे तब तक उसके बारे में सही जजमेंट आप नहीं कर सकते हैं। तो होप आपको बढ़िया लगा होगा, स्ट्रेटजी प्रॉफिटेबल लगी होगी। आप इसको पेपर ट्रेड कर लीजिए और फिर जस्ती है तो इसमें ट्रेड कीजिए। तो वंस अगेन वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।